नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सुम्त शर्मा क्रिमिनल्स देख रहे हैं आप वो महिला कराहती है चीखती है लेकिन उस तांत्रिक और उसके साथियों का दिल नहीं पसीच था जो महिला का इलाज तलवार से करते हैं महिला को बाहरी हवा का डर दिखाया किया पीडित महिला ने तांत्रिक से इलाज करवाने से इनकार कर दिया था जिसकी दी गई खौफनाक सथा ये थर्ड डिग्री होश उला देने वाली है आप देखें वो तलवार से इलाज करता है ना सुनने पर भड़क जाता है इलाज करवाने से महिला का इनकार तांत्रिक ने थी ऐसी खौफनाक सजा ऐसे तांत्रिकों से सावधान 21 सदी के इस युग में आज भी ढोंगी तांत्रिक पाखंडी बाबा अपनी दुकान चलाने के लिए लोगों के जहन में वहम डाल देते हैं और जो लोग अंद विश्वास की पट्टी आँखों पर बांदे रहते हैं वो तो ढोंगी पाखंडीयों के हुक्म के गुलाम बन जाते हैं धार से आई ये तस्वीर ऐसे तांत्रिकों के जाल में फंसे लोगों को साबधान कर रही है इस महिला के साथ जो हैवानियत हुई वो थर्रा कर रख देती है जिसम पर वहशी पन के निशान हैं जिस पर तलवार से ऐसे कई निशान बनाए गए हैं जिससे ये खौफनाक सजा देने वाला कोई और नहीं बलकि तांत्रिकों और उसके साथियों की टोली है जिसने महिला के साथ ये बरबरता की धार के बलवानिया में ये वहशी पन हुआ है महिला को तलवार से कई कट लगाए गए हैं जिससे महिला बुरी तरह जखमी हुई इस केस में कहानी क्या है ये सुनिये जरा दरसल महिला के हाथ पैर में दर्ध हुआ जो पास में रहने वाले ओजहा के पास गई लेकिन तांत्रिक ने उसे बताया कि उसे बाहरी हवा लगी है इलाज जरूरी है यहां महिला तांत्रिक के जहासे में नहीं आई उसने इलाज से साफ इनकार कर दिया यानि पाखंडी की चाल काम नहीं आई महिला ने कहा वो डॉक्टर से इलाज करवाएगी बस ये सुनते ही पाखंडी के घुसे का पारा साथवे आसमान पर पहुँच गया महिला के मना करने पर भी उसका इलाज किया और इलाज की नाम पर उसे ऐसे जखम दिये तलवार से ऐसे कट लगाए माबलाद था ने पहुचा जहां आरुपियों के खिलाफ के इस दरज हुआ है सोचिए जरा ये पाखंडी कैसे होते है जिनके जाल में कोई फस जाए तो भी उनका बुरा हाल जो इनकी चाल में ना आए तो उसे ऐसी सजा देते है तो जरा होश्यार रहिए तंतरमंत की बिसात का मोहरा मत बनिए सवाल तो ये भी है कि आखिर कब खत्म होगा अंद विश्वास का ये अंधिरा धार में नवीन मेहर के साथ वियर और पोर्ट, निवजेटीन, मध्यप्रदेश, 36 गार अब जो लव स्टोरी हम आपको दिखाने जा रहा है इसमें कई पैंच है जिसमें प्रेमी का से प्रेमी ने शादी का वादा किया लेकिन वादे से वो मुकर गया मामला थाने पहुँचा आरूपी को जेल की हवा खानी पड़ी लेकिन जेल से बाहर आते ही फिर से लड़के और लड़की के बीच शादी की बात होती है मंडप सच्चता है दुलहन और उसके घरवाले दूले का अंतिजा कर रहे थे लेकिन इस कहानी में दुलहन मंडप में नहीं बलकी थाने पहुँची वो भी इंसाफ मांगने दुलहन करे दूले का इंतिजार घराती थे स्वागत को तयार मंडप तयार दूला फरा साथ फेरे रहे गए अधूरे दूला दगबास दुलहन मांगे इंसाफ शादी की यह जब कहानी है जिसमें पहले प्यार था फिर इल्जाम लगा धूकी का और फिर एतबार जगाया गया और फिर फरेव जिसका सबूत यह तस्वीरे दे रही है शामियाना सजा है स्टेच दुलहन की तरह सच सच कर तयार है रंग बिरंगी इन रोशनी की बीच दावत की भी पूरी तयारी यानि दुलहन तयार थी घराती भी तयार थे बस सब बरात के आने का इंतिजार कर रहे थे लेकिन यह इंतिजार इंतिजार ही रहा ना तो बरात दुलहन को बिहानी के लिए आया और इन साफ मांग ने दुलहन और उसका परिवार थाने पहुँचा जहां दुलहन के परिवार वालों ने लड़के वालों पर क्या रोप लगाया है वो पुलीस की सुबानी आपको सुनवाते हैं अब पूरी कहानी सुनिये पिरित लड़की का आरोप ही कि दो बार वादा तोड़ा गया लड़का लड़की के बीच अफेर था लड़के ने पहले शादी का वादा किया लेकिन वादा तोड़ दिया था ये मामला थाने पहुँचा लड़की ने लड़की पर शारीरिक शोषन का आरोप लगाया ये केस अदालत में चल रहा है लड़का जेल भी गया जब बाहर आया तो एक ओर ट्विस्ट आया लड़का लड़की से शादी करने को तयार हो गया 23 नमबर शादी की तारीख तैह हुई इधर लड़की वालों ने पूरी तैयारी कर ली थी लेकिन दूलहा आया ही नहीं साथ फेरों की ये कहानी फिर अधूरी रह गई अब फिर से मामला थाने पहुँचा है इस प्रकार के जो तत्थे आएंगे इनके फर्यादी पक्ष के और रिटेल्स बयान दिये जाएंगे और इसमें जो भी तत्थे आएंगे उसादार पे हम अगरी बूट से वेधाने कारवाई करें दूले की तलाश चारी है कोई लाश अपने कातिलों का कैसे सुराग देती है इस केस की तफ्तीश में कुछ ऐसा ही हुआ पुलिस वाले एक घर में लाश की तफ्तीश करते हैं बेटों ने बताया पिधा जकमी हालत में रात में आये थी मा ने कहा बेटी सही करें लेकिन असली कहानी कुछ और ही थी आप भी देखिए रिष्टों का पोस्ट माट हो घर में पती की लाश वो जानती थी कातिल कौन है हत्यारे हला मचाए शोर मचाए एक राज तीन रास्तार रिष्टों का पोस्ट मॉटम ये लाश ही अपने कतल की गवाई दे रही थी ये लाश ही कातिलों का सुराग भी दे रही थी 16 नवंबर को रामा नंच साकित की लाश उसके घर में मिली मामला रीवा के चोरहटा थाना लाके का है क्या ये मौत सभाविक थी लाश पर चोट की निशान थे आखिर ये चोट रामा नंच साकित को कैसे लगी रामा नंच की बेटों ने बताया कि रामा नंच को शराब पीने की लट थी जो बाहर से आए तब वो जखनी हालत में थे और सुबह जब बेटों ने देखा तो पिता की मौत हो चुकी थी साकेत बस्ती ग्राम खटा थाना चुरहटा में की एक व्यक्ती पचास वर्स का जिसकी मौत्ति हो गई है और मौत हालत में पड़ा हुआ है सुचना पर से ततकाल थाना स्टाप तोचा और वहां पर तस्तिक की मर कायम किया तस समय घरवालों द्वारा जानकारी दी गई और पोलिस की घुमराय किया गया कि सम्मंदिर चुम्रा तक है वो रात्तिरी में चोट कहीं बाहर से लगा के आया था और घर में आके लेट गया था उसके उसकी मृत्ति हो गई रामानन्द साकित की पत्नी ने भी बेटों की बात पर मुहर लगाए सवाल था कि आखिर रामानन्द पर ये हमला बाहर किस ने किया इस बात की तफ्तिश चारी ही थी कभी पोस्मॉटम रिपोर्ट से केस की दिशा ही बदल गई ये कत्ल का मामला है हत्या गला दबाकर की गई थी ये घर ही इस कत्ल का गवावी था और राजदार भी मृत्तिक रामानन्द के उपर लाठी से वार किया गया ये वार घर के बाहर नहीं बलकि घर के अंदर हुआ दूसरा ये कि गला दबाने वाले उसके अपने ही है बेटों ने पिता की हत्या की और मा ने बेटों के गुना पर पड़दा डाला सवाल है क्यों? जटकी हो गई रिष्टों का कतले जिस विवात की कहनी को बया कर रहा था वो भी सुनिए इस सब के पीछे वजह थी रामनंच साकित की शराब की लड़का और चोटा लड़का था दोनों में ताओं में आकर घुस्से में आकर उसकर प्रहार किया और जब लगड़ी से उसको म मारा तो उसकी मरती ना होने पर उसकी गला दौा कर हट कर दीगी शराब की इसलत ने परिवार की खुशिया चीनी और बिखर गया कुनबा बीरे रिपोर्ट न्यूज एटीन मध्यप्रदेश 36 कर मध्यप्रदेश में रेत माफियाओं के होसले किस कदर बुलंद हैं इसकी बानगी शेडूल में दखाये थी जहां प्रशासन को खुले आम चुनौती दी है रित माफियाओं ने और पटवारी की कुचल कर हत्या कर दी जिसकी बाद प्रशासन से लगातार सियासत तक मैं हर कंप मच गया मधिप्रदेश में खरन माफिया की कारणामों का काला और रक्त रंजित इतिहास रहा है दस साल पहले एक आईपियस की हत्या माफिया द्वारा की जा चुकी है साल 2012 में मुरेना जिले के बामो और कस्वे में अवैद खरन में शामिल खरनिज माफिया ने नौजवान आईपियस सिदिकारी नरेदि गुमार सिंग को ट्राक्टर ट्रॉली से कुचल कर मार डाला था और अब साल 2023 ठीक 11 साल बाद फिर एक बार पूनी खेल खेला है ट्राक्टर से कुचल कर पठवारी की हत्या कर दी गए पठवारी प्रसनिसिंग अवैद खनन रोखने गए थे उन्होंने अवैद उत्खनन कर रही ट्राक्टर को पकड़ लिया रेद माफिया को ये नागवार गुस्रा रेट माफिया की गुर्गो ने ना सिर्फ ट्राक्टर को शुडा लिया, उसी ट्राक्टर से कुछलकर ब्योहारी के खड में पदस पटवारी की हत्या कर दी और ट्राक्टर लेकर फरार हो गए कर देखने के लिए वो गए थे कि अब और कोई रेक्तों नी बची या कोई घटना नी हो ली तो उसी वक्त एक ट्रेक्टर निकला जिस्ते उन्होंने से मात्र पूस्ताच के लिए उसको रोक के बस जानकारी लेना चाहिए तो उसने हमारे पटवारी प्रसंद सिंग उसको व जो मुख्या रूपी था उसको भी राउंड अप कर लिया गया है साथ ही जो ट्रैक्टर था घटना में प्रयोक तो उसको भी जब्त कर लिया गया है एक फायर भी कर दी गई है और मानी एडी जापके द्वारा इसमें 30,000 का इनाम भी बहुचिता तो इसकी गिरफतारी भी प्रशासन पर सवाल खड़े हो गये हैं कॉंग्रिस प्रदेश अदेक्ष कमलाथ ने सोचल मीडिया प्लाटफोर्म एक्सपर प्रदेश सरकार और प्रशासन पर निशाना साधा उन्होंने लिखा ये पहला मौका नहीं है जब मध्यप्रदेश में रेत माफिया ने इस तर सरकार का संडरक्षन है सरकार के सरपरस्ती में माफिया अधिकारीों कि हत्या करीह है तो रिजपी नेता अश्य शाग्रवान ने कहा कि आचार सहीता के चलते रेत माफिया स्तिर उठा रहे हैं आरोपी को गिरफतार कर कानून उन्हें अपना काम किया तीन तारे के बाद सरकार दोबारा आएगी और रेत माफिया को मिठी में मिला दिया जाएगा तमाम अधकारी कर्मचारी के पिटाई हुए और उनकी मार पीट से आप यहां विदर हत्या भी की गई है सिवराज सिंग से कहना अंडोध करता हूँ मुखंती से के पटवारी की हत्या करने वाले गैंग रेप करने वाले भारती जनता पार्टी के नेता बच्चियों के साथ सेड़ खानी करें इनके मकान क्योंने तूटते देखिया अपरादी पर कल रात ही इनाम गोशित हो गया था उसको पकड़ लिया गया है ट्रेक्टर जब्त कर लिया गया है और इससे जुड़े हुए जो भी और लोग है उनको नहीं छोड़ा जाएगा ये जो आचार साहिता के चलते जो खनन माफिया थोड़ा बहुत सर उठा रहा है तीन तारिक के बाद जब सरकार जब आईगी तो उसको कुचल दिया जाएगा इस घटा से पोलिस प्रशासन पर सवाल खड़े हुगए हैं क्या रेत माफिया इतने बेख़ौफ हो चुके हैं कि अप शास्तिक के करमचारी की जान भी ली जा रही है अवैद रेत खनन का केल जारी है पुलिस प्रशासन आखिर क्या कार्रवाई कर रहा है रेत माफिया पर नकेल के लिए अब क्या आक्शन लिया जाएगा यहाँ पर रुकेंगे बहुत चोड़े से ब्रेक के लिए फॉरन लॉट रहा है